चलिए Sensex को एनालाइज कर लेते हैं। कल थर्सडे के लिए Sensex के कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, कहां पर हमें ट्रेड मिल सकता है। डेली कैंडल ओपन है Sensex के अंदर। यहाँ पर आप देखेंगे आज जो लो लगा है ना, पिन पॉइंट लेवल मार्क करके गए थे, अभी पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में दिखाऊंगा, वहीं से आपको एक हैमर दिखाई दिया है। लॉन्ग टर्म थोड़ा Sensex व्यू की अभी मैं बात करूँ तो यहाँ से आपको ऊपर से एक ट्रेंड लाइन दिखाई दे रही होगी। इस ट्रेंड लाइन को एक्यूरेटली भी ड्रॉ करोगे ना तो आज का हैमर आपको दिख रहा होगा कि ये ब्रेकआउट टाइप का एक पैटर्न बना है। अभी अगर यहाँ पर स्विंग ब्रेक हुए ना 66,200 अगर Sensex में ब्रेक होता है तो इसके ऊपर आपको एक बड़ी मोमेंटम 66,800 से लेकर 67,000 तक की मोमेंटम आपको Sensex में मिलेगी। एक वीक के अंदर ये मोमेंटम मिल जाएगी अगर 66,200 के ऊपर मार्केट में ब्रेकआउट आता है तो। अभी पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में चल के देखते हैं कल कैसे ट्रेड करना है। तो सिंपली आज हमारे लेवल्स काफी अच्छे से काम किए हैं, कल से यही लेवल्स ड्रॉ हैं। आप देखेंगे 65,750 का एक लेवल था जिनके नीचे हम एक सेलिंग प्लान किए थे। यहाँ पर मार्केट मॉर्निंग में निकला 750, पांच मिनट टाइम फ्रेम निकाल के देखोगे काफी अच्छी एंट्री दिया होगा। इधर से क्लियर कट जो आपका लो लगा है 65,470 के आसपास का ही लगा है और 450 470 का लेवल ही जो कल से ड्रॉ है, आप जाके कल की वीडियो देखना, वहीं से प्रॉपर रिवर्सल आपको देखने को मिला है। अगर 450 470 के आसपास का रिवर्सल आपने पकड़ा हो बाय करने के लिए तो ऑलमोस्ट 66,000 तक आपको करीब 500 550 पॉइंट वन साइडेड मूवमेंट आपको Sensex के अंदर दिखाई दिए। काफी अच्छा ट्रेड आपको सेलिंग के अंदर भी देन बाद में बाइंग के अंदर भी देखने को मिला है। अभी सिंपली जो हमारा कल का लेवल था 65,750 के आसपास, 730 के आसपास, ये वाला लेवल हमारा कल था सपोर्ट। ये आज सपोर्ट ब्रेक हुआ, सेलिंग आई, उसके बाद मार्केट वापस इस सपोर्ट के ऊपर आके क्लोजिंग दिया। तो अगेन सेम सपोर्ट हमारा होने वाला है 65,730 के आसपास। अगर हमें नीचे मिलता है जस्ट इन केस किसी भी तरीके से हमें 730 750 के आसपास Sensex मिलता है 65,750 के आसपास, वहां कोई बुलिश कैंडल देख के हम बाय करेंगे। अगर 750 नीचे ब्रेक हो गया तो सेलिंग में तभी शिफ्ट होंगे, इसके नीचे आने देंगे पहले। आज इसके नीचे हमें सेलिंग देखने को मिली, कल भी जब तक इसके नीचे नहीं आएगा तब तक हम सेल नहीं करेंगे। पुरानी बात करें, हमारे पास यहाँ पर एक चैनल बना हुआ था जिसका ब्रेकडाउन मैंने आपको बोला था नीचे आ सकता है, ब्रेकडाउन आया, एक मोमेंटम आपको मिली। आज अगेन एक फास्ट मोमेंटम सेलिंग साइड में आपको देखने को मिली। राइजिंग जो चैनल बन रहा था इसकी मोमेंटम आपको ऑलमोस्ट सारी मिल चुकी है, तो यहाँ से मार्केट प्रॉपर बुलिश होना बनता है। अगर यहाँ पर फ्लैट ओपनिंग मिल रहा है तो एक और लेवल आप Sensex के अंदर मार्क कर लो आप, जो इंपॉर्टेंट होने वाला है 66,060 का लेवल। ये वाला लेवल आज बना है, पहले भी ये हाई था, इसको आप 70 तक ले लो। ये 70 का जो लेवल आज हाई लगा है ना, ये इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर 100-150 पॉइंट में यहीं पर ओपन होकर साइडवेज होता है, 66,070 को ऊपर ब्रेक करता है तो एक ट्रेड बनेगा। पहला टारगेट 66,200 का और 200 ब्रेकआउट होता है तो 66,400 तक के टारगेट अपसाइड ब्रेकआउट में आने पर ओपन हो जाएंगे। 66,400 तक हम इसको बाय कर सकते हैं अगर 66,070 Then 66,200 ऊपर की साइड में ब्रेक होता है तो। बट अगर मार्केट इसी के बीच में है तो यहाँ पर आपको कोई ट्रेड नहीं करना है, फिर आपको नीचे आने देने का वेट करना है और 65,750 के आसपास इन लेवल्स के आसपास बाय करने की कोशिश करनी है। बीच में ट्रैप नहीं होना। अगर छियासठ हज़ार सत्तर के ऊपर नहीं निकल रहा तो इन लेवल्स पे ये वॉलेटिलिटी क्रिएट करेगा। कल Nifty banknifty की एक्सपायरी है वीकली, इसी के साथ में कल आरबीआई पॉलिसी भी आनी है तो थोड़ा उससे एनएससी से भी इंपैक्ट होना ही है, तो यहाँ पर वॉलेटिलिटी क्रिएट हो सकती है। पैंसठ सात सौ पचास के आसपास बाय या तो छियासठ हज़ार सत्तर के ऊपर बाय, इससे अला-, इसके अलावा फिलहाल कोई ट्रेड नहीं है Sensex के अंदर। I hope आपको लेवल समझ में आए होंगे। If you like this video please click on like button and subscribe the channel. Thank you.